हेलो दोस्तों, मैं हूं सपन राज और आपका Raj Graphic Gyan में स्वागत है। जैसे कंटिन्यू आपको InDesign के बारे में बता रहा था, उसी में आपको बताने जा रहा हूं। InDesign में मान लो हमें किसी स्कूल का या किसी कंपनी का या कहीं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का हमें क्या id card बनाना है, ठीक है। तो id card बनाए थे नंबर ऑफ id card क्या है बहुत ज़्यादा होते हैं। मान लो किसी उसका सौ हो सकता है, दो सौ या पाँच सौ हो सकता है। अब उसको क्या है एक कमांड में बनानी है कि आपने क्या है किसी कंपनी ने आपको क्या एक्सेल सीट प्रोवाइड कर दी जिसके अंदर क्या कंपनी जो भी कंपनी हुआ, स्कूल, मान लो स्कूल का id card बना तो उसमें क्या है बच्चों के नाम होंगे, क्लास होंगे, सेक्शन होंगे, रोल नंबर होंगे या फ़ोन नंबर होंगे, कुछ भी हो सकता है। वो आपको एक क्या है एक्सेल सीट में प्रोवाइड कर रखा है, ठीक है। जैसे मान लो यहाँ पे मैंने एक एक्सेल सीट बना रखी है, यहाँ मान लो कंपनी ने आपको क्या है स्कूल ने नेम दे रखा है, पूरा क्लास दे रखा है, सेक्शन, रोल नंबर और कुछ भी हो सकता है दे रखा है आपको एक्सेल सीट में बना के। तो यहाँ मैंने डमी क्या है यहाँ पे कुछ ही लगा रखे, लेकिन वहाँ आपके एक्सेल स्कूल वाले काफ़ी ज़्यादा देंगे, सौ भी दे सकते हैं, हज़ार भी दे सकते हैं, आपको दे दिया एक्सेल सीट में सेव करके। अब वो उसने क्या किया, आपने डिजाइन किया पहले और आपने क्या किया, मान लो एक डिजाइन किया यहाँ पर id card का, मैंने यहाँ एक डमी id card बना रखा है, ठीक है। id card design के id card का डिजाइन आपने अप्रूव करवा लिया। अब अब स्कूल वाले क्या बोल रहे हैं, मैं आपको डेटा दे रहा हूँ, ये वाली डेटा आप उसको उस id card में पुट करके सारे id card बना दो। तो आप ये करोगे नहीं, एक एक करके यहाँ से आप कॉपी किए, पहले नेम कॉपी किए, class, section, roll number copy किया, एक एक करके डालते गए। इससे तो आपका क्या है काफ़ी दिन निकल जाएंगे और आपकी एक्यूरेसी की प्रॉब्लम होगी। एक भी गलती से इधर उधर पेस्ट हो गया तो आपका id card खराब हो जाएंगे। तो आपको करना क्या होता है, आपको एक कमांड में आपको id card सारे बनाने होते हैं। तो कैसे बनाएंगे आप, तो आपको सबसे पहले क्या करना है आपको, जैसे मैंने बताया आज का हमारा वीडियो क्या है data merge के ऊपर। तो data merge क्या होता है, हमने जो भी एक्सेल में डेटा लिया, हमारी डेटा पड़ी हुई है, अब इसको हमें क्या करना है, अपने id card के डेटा के साथ हमें क्या करना है, मर्ज करना है। तो कैसे करेंगे हम, चलिए आपने यहाँ क्या है डिजाइन बना लिया, ठीक है, डिजाइन बना लिया id card का, यहाँ बना हुआ है। जैसे आप देखें यहाँ पे सपोज मैंने अपना लोगो लगा रखा है, नीचे Raj Graphic Gyan लगा रखा है। तो आपका क्या हो सकता है, ऊपर स्कूल का लोगो आएगा, नीचे स्कूल का नाम आया, बच्चे का फोटो आया, ठीक है। बच्चे का फोटो आने के बाद नीचे मान लो क्लास लिख दिया, यहाँ जिस क्लास लिखा है, नेम लिखा है, सेक्शन, रोल नंबर ये लिखा हुआ है। तो आपको क्या है, जो नेम के सामने नेम आ रहे हैं बच्चे का नेम, आप चाहते हैं वो नेम हो, क्लास जिस क्लास में पढ़ता है, सेक्शन क्या हो, रोल नंबर क्या हो, ऑटोमेटिक क्या है एक्सेल सीट से लिंक होकर सारे id card आपके एक ही बार में बन जाए। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, data merge करना पड़ेगा। जैसे हमारे आपको थंबनेल भी बता रखा है, data merge करना पड़ेगा। कैसे करेंगे, तो उसके लिए सबसे पहले आपको काम क्या करना है, एक्सेल पे। तो हम यहाँ एक्सेल पाए, क्लाइंट ने हमें दिया, तो सारा यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है, name, class, section, roll number लिखा हुआ है। इसको आपको सबसे पहले सेव एज करना होगा। नॉर्मल एक्सेल सीट क्या है हमारी, उससे लिंक नहीं होती है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, फाइल में जाना है, सेव एज करना है, ब्राउज में जाना है, और जहाँ भी सेव कर रहे हो तो आप किसी भी नाम से कर दो उस फाइल को सेव। मान लो हमने लिख दिया यहाँ पे स्कूल डेटा, ठीक है। जो by default save as type होता है वो होता है आपका एक्सेल वर्कशीट, ठीक है। इसमें आपको सेव नहीं करना, वरना वो लिंक नहीं होगा। इस चीज़ को आप ध्यान से रखिएगा और आगे भी याद रखिएगा। आपको क्या करना है, सेव एज टाइप में जाके सी एस वी, अब सी दबाइए तो यहाँ देखिए सी एस बी दिखेगा, देख रहे हैं C S B comma delimited, ये कि मतलब जो भी आपकी डेटा है कोमा से सेपरेटेड हो जाएगी। तो आपको ये हमेशा सेलेक्ट रखना है, सी एस बी करके इसको क्या है आपको सेव करना है। मैंने क्या किया, सी फाइल नेम रखा है स्कूल डेटा और फॉर्मेट क्या रखा है सी एस बी, और हमने क्या किया यहाँ पे सेव कर दिया। जब सेव किया उसके बाद आपको यस करना है और एक्सेल सीट को बंद करना है। अगर एक्सेल सीट आप बंद नहीं करेंगे वो लिंक नहीं आएगा, एरर दिखाएगा। तो हमने यहाँ से बंद कर दिया, ठीक, डोंट सेव करके बंद कर दिया। अब हम कहाँ जाते हैं, अपने InDesign में। InDesign में आने के बाद आपको क्या क्या नीचे आना है, तो जूम कर लेते हैं और जिस जिस चीज़ों से मर्ज करनी है आपको डेटा को मर्ज करनी है वहाँ पे थोड़ा जूम कर लेते हैं। उसके बाद data merge करने के लिए आपको क्या करना है, विंडो में आना है, यूटिलिटी में आना है और आपको आना है यहाँ पे data merge. ध्यान से रखिए जो प्रोसेस है, विंडो के अंदर यूटिलिटी और data merge. जैसे ही करेंगे आपके सामने ये पैनल खुल के आ जाएगा। तो यहाँ आपको देखने से आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा क्या है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे जो कोने में देखिए चार लाइनें छोटी सी बनी हुई है, इसके ऊपर क्लिक करना है। Select data source, select data source का मतलब जो आपने एक्सेल सीट को सेव किया है सी एस वी फॉर्मेट में उसको सेलेक्ट करना है। तो सेलेक्ट डेटा सोर्स पे क्लिक किए, जहां आपकी फाइल पड़ी है, तो यहाँ हमने क्या क्या नाम से, स्कूल डेटा के नाम से की थी। अगर आपकी मान लीजिए कि सी एस वी नहीं होगी तो ये फाइल आपकी शो नहीं करेगी। तो, तो आपको क्या करना है, जो सी एस वी ही सेव करना है, तो आपको दिख गई है स्कूल डेटा। ओपन किया, जैसे ही ओपन करेंगे आपने जो जो कॉलम बना रखे थे यहाँ पे आ जाएंगे। देखिए आपने क्या बनाया था, एक नेम का कॉलम था, एक क्लास का कॉलम था, एक सेक्शन का था, रोल नंबर का। ये चार कॉलम आपके एक्सेल सीट में थे। अब क्या करना है, इस जितने भी कॉलम होंगे यहाँ पर, मतलब चार से ज़्यादा भी हो सकते हैं, मोबाइल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ये सारे लिस्ट में आपको आ जाएंगे। अगर लिस्ट छोटा है तो आप यहाँ नीचे से खींच के बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। उसका जिस चीज़ से आपको मर्ज करना है, सपोज नेम, नेम को इससे करना है, क्लास को इससे करना है, सेक्शन को इससे करना है, इससे करना है, मर्ज करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ से टाइप टूल लिया, जो यहाँ डमी लगा रखा है उसको आपने सेलेक्ट कर लिया और यहाँ जो पहला नेम है इस पर डबल क्लिक किया तो क्या है, नेम से लिंक हो गया। आपको नेम लिखा आएगा, दोनों तरफ ये देखिए आपकी जो साइन आएगी, जो इधर से लेस देन इधर से ग्रेटर देन की साइन ऑटोमेटिक आएगी। उसका दूसरा किससे करना, क्लास से। तो आपने क्या किया, जो यहाँ डमी है सेलेक्ट किया और उसको क्लास पर डबल क्लिक कर दिया, ये लिंक हो गई। अब सेक्शन, सेक्शन सेलेक्ट किया, अब सेक्शन को यहाँ पे डबल क्लिक कर दिया, सेक्शन लिंक हो गई। अब रोल नंबर, रोल नंबर मैंने यहाँ से डबल क्लिक सेलेक्ट किया और रोल नंबर पे क्लिक कर दिया। आप देखिए क्या यहाँ से ये जो चारों चीज़ें थी हमारी क्या डेटा शीट यानी कि एक्सेल सीट जो थी सी एस वी फॉर्मेट वाली उससे लिंक हो गई। ये क्या है हमारी एक स्क्रिप्ट बन गई है। अब क्या करेगा, एक्सेल सीट में जितने भी आपके रो होंगे नेम के अंदर पचास, सौ, दो सौ जो भी होंगे सारे इससे लिंक हो जाएंगे। अभी आपकी एक सीट ही है, अब जैसे ही इसको मैं अभी प्रोसेस में डालूंगा ऑटोमेटिक क्या आप जितने भी थे सारी पेज बन के ऑटोमेटिक आपके सामने आ जाएंगे। अब आपको करना क्या, देखिए मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ, जूम आउट करके देखिए हमारे पास अभी एक ही पेज है, एक से ज़्यादा पेज नहीं। आप चाहे तो यहाँ देख सकते हैं विंडो के अंदर जाके पेजेस, देखिए आप एक ही पेज दिख रहे हैं ना यहाँ पे, लेकिन हमने जैसे ही अभी तो मर्ज कमांड चलाऊंगा सारे पेज ऑटोमेटिक बन के आ जाएंगे। तो आपको करना क्या है, यहाँ से आपने क्या लिंक कर दिया।
अब आपको करना है इसी दोबारा से इसी तीन लाइन पे क्लिक करनी है। करने के बाद आपको क्या है यहाँ पे देखिए, सबसे नीचे देखिए क्रिएट मर्ज डॉक्यूमेंट, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर करेंगे ये ये मैसेज खुल के आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे ओ, कुछ नहीं करना, नीचे ओके करना है। ओके करेंगे तो आपका ये थोड़ा सा टाइम लेगा और आपको क्या है यहाँ पे ओके आ जाना है। जैसे ही करेंगे आपके सामने देखिए पेजेस पैनल में सारे हमने दस बनाए थे एक्सेल सीट में, दस के दस पेज बन के सामने रेडी हो गए। अगर सौ होते तो सौ हो जाते, दो सौ दो सौ हो जाते। अब मतलब जितनी एक्सेल सीट की पेज की कैपेसिटी है उतना लंबा वो खींच देगा। अब देखिए यहाँ पे आपको सारा दिखाता हूँ। अब इसको मैं data merge को बंद कर देता हूँ। अब मैं प्रीव्यू मोड में चला जाता हूँ। डब्लू प्रेस करेंगे कीबोर्ड से, प्रीव्यू मोड में आएंगे, थोड़ा जूम इन करता हूँ। अब देखिए इसको हमने जितने भी बनाए देखिए सारे नीचे बन के आएंगे। देखिए पहले ए कुमार, आपको सिर्फ समझाने में डमी डेटा रखा था, A Kumar class one section A roll number one. अब नीचे जाते हैं, दूसरा देखिए, दूसरा बन के आपके सामने आ गया B Kumar class two section B. इस तरह से आप क्या नीचे देखिए सारे पेज आपके सामने ऑटोमेटिक बन के आ गए। सी कुमार क्लास थ्री, उसी पर डी कुमार क्लास फोर, इस तरह देखिए सारे आपके सामने बन के ऑटोमेटिक ही आ गए नीचे के नीचे। आप वही चीज़ यहाँ देखिए पेज पैनल में सारे के सारे आपके बन के आ गए। देखिए नीचे सबसे लास्ट वाला दिखाता हूँ आपको टेन, जे कुमार क्लास टेन। इस तरह का सौ होते तो सौ बन जाते। आपको क्या है कुछ करना ही नहीं पड़ा, कॉपी पेस्ट करने की आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ी। आपकी ओरिजिनल फाइल क्या है ये अलग से पड़ी हुई है आपके यहाँ पे, देखिए कुछ नहीं करना पड़ा। तो उसने क्या ऑटोमेटिक नई फाइल बना दी और data merge करके आपके सामने यहाँ पे दे दी। और ऑटोमेटिक क्या आपने एक कुछ टाइम लगा, एक मिनट भी नहीं लगा, और आपने क्या है एक मिनट में आपने क्या किया पूरे पूरे स्कूल का id card आपने बना लिया। इस तरह से ईजिली क्या कर सकते हैं, id card बना सकते हैं। इसी तरह नाम मैं आपको ये जो data merge का बताया है मैंने यहाँ पे, ये देखिए जो मेरा आज का टॉपिक था data merge का, इस data merge का मैं तीन चार क्लास रखूँगा एक एक करके, धीरे धीरे मैं आपको एडवांस लेवल पे ले जाऊँगा। तो अभी हमने क्या किया, सिर्फ आपको नॉर्मल टेक्स्ट के साथ बताया। आगे मैं आगे मैं आपको क्या है फोटो चेंज करना भी सिखाऊंगा। हम डायरेक्ट ऑटोमेटिक फोटो को भी सारे कार्ड में ऑटोमेटिक कैसे हम कर सकते हैं चेंज। अभी मैंने आपको सिर्फ टेक्स्ट का बताया, उसके बाद आगे जाकर आपको कुछ और भी बताऊंगा, सर्टिफिकेट के बारे में बताऊंगा, कुछ और भी बताऊंगा, जिससे कि आप एक एक कमांड आप सब डेटा को मर्ज कर सकते हो और टाइम को भी सेव कर सकते हो। इस तरह से आप इजीली क्या है किसी भी स्कूल का, कंपनी का id card बना सकते हो आप। तो ये था हमारा आज का क्लास। हम किसी भी कंपनी का, स्कूल का id card कैसे बना सकते हैं। अगर आपको आज का क्लास हमारा data merge का अच्छा लगा प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।